हे दोस्तों, क्या हाल चाल आप सभी का फिर से एक बार बहुत बहुत स्वागत है मेरे इस वीडियो में। मेरा नाम है आकाश और आज हम बात करेंगे भैया iphone11 के बारे में। कुछ लोग iphone11 का बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं, बहुत लोगों को पसंद है, उसके मल्टीपल रीज़न हैं, उसमें तो हम नहीं जाएंगे आज कि क्या रीजंस हैं, पर iphone11 को बहुत लोग लेना चाह रहे हैं, चाहे वो बजट को लेके बात हो, चाहे परफॉर्मेंस को लेके बात हो, या किसी का बजट सिर्फ iphone11 को अलाउ करता है, या फिर जो लोग iphone11 नया लेना चाह रहे हैं और बिग बिलियन डेज या ग्रेट इंडियन फेस्टिवल का वेट कर रहे हैं जो अगले एक दो महीनों में आने वाली है, तो उनके लिए बहुत बड़ी न्यूज़ है। उसके बारे में बात करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं वो दोस्तों iphone11 के बारे में, जो ये लॉन्च हुआ था 2019 में लॉन्च हुआ था, तीन सीरीज लॉन्च हुई थी, iphone11, 11 Pro and 11 Pro Max। जैसे हर, हर साल की इनकी, अ, रीत सी होती है आईफोन वालों की, एप्पल वालों की, कि हर साल ये जो प्रो मॉडल्स हैं वो नेक्स्ट ईयर ही, अ, डिसकंटिन्यू कर देते हैं जब इनकी नई सीरीज लॉन्च होती है, ताकि प्रो मॉडल्स को और बढ़ावा मिल चुके, आगे तक के प्रो मॉडल्स बिक सकें। तो नॉन प्रो मॉडल्स होते हैं वो दो तीन चार साल तक बिकते हैं एज पर द डिमांड। ये 2019 में लॉन्च हुआ था और अभी तक ये चल रहा है। अभी हम 2022 में बैठे हुए हैं। पिछले साल काफ़ी अच्छा डिस्काउंट देखने को मिला। मैं अच्छे डिस्काउंट पे इस फ़ोन को परचेज़ किया था। लगभग मुझे अभी अगर आप देखेंगे तो इक्यावन बावन हज़ार रुपये के अभी भी अगर एक सौ अट्ठाईस जी बी की बात करें तो मिल जाता है। चवालीस पैंतालीस हज़ार के आसपास आपको चौंसठ जी बी का वेरिएंट मिलता है। मेरा वाला जो वेरिएंट है ये एक सौ अट्ठाईस जी बी है और मुझे बड़े अच्छे प्राइस में मिला था, बयालीस हज़ार के प्राइस में मिला था। और अभी तक भी ये, ये दोबारा से एक साल होने को जा रहा है, अभी तक भी बयालीस हज़ार का प्राइस इसका बीच में किसी भी सेल में नहीं आया है। और ये वाकई में इतना शानदार फ़ोन है तो क्यों ना हो। और आज हम जो मैं आपको न्यूज़ बताने जा रहा हूँ ना, उस ये बहुत ज़रूरी है उन लोगों के लिए जो काफ़ी टाइम से काफ़ी बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं iphone11 को लेना है इस साल। तो दोस्तों सबसे पहले बात करते हैं क्यों लेना है। अभी दोस्तों देखिए, आपने सुना होगा फाइव जी स्पेक्ट्रम के लिए भी बोली बोली लग गई है, काफ़ी कंपनियां उसको चेज कर रही हैं, बहुत लोगों ने बोली लगाई है। तो फाइव जी स्पेक्ट्रम बड़ी तेज़ी से काम कर रहा है और लगभग मैं समझता हूँ जो मेट्रो सिटी वगैरह हैं, दिल्ली एन सी आर वगैरह या और जो बेंगलोर, अहमदाबाद, पुणे वगैरह, उसमें अगले चार पाँच छः महीने में शायद ये ट्रायल बेसिस पे या हो सकता है फुल फ्लैश बेसिस पे ईजिली लॉन्च भी हो जाए। तो दोस्तों हमारा जो iphone11 है ये है फोर जी फ़ोन। तो ये, ये बहुत संभव है कि अभी, अभी अगर आप देखेंगे जो लोग घर पे या ऑफिस में हमेशा, हमेशा एक वाईफाई एनवायरनमेंट में रहते हैं, शायद उनको तो कोई प्रॉब्लम ना हो, तो वो तो आगे भी इसके साथ कंटिन्यू कर पाएँ, उन्हें शायद कोई प्रॉब्लम होगी भी नहीं है, फोर जी से सेटिस्फाई है, इतना फाइव जी का उन्हें क्रेज़ भी नहीं है। तो बट प्रॉब्लम ये है कि जो अभी आईफोन बी बी डी सेल आने वाली है और आईफोन 14 की सीरीज़ लॉन्च होने वाली है, अभी हम उसके दुनिया भर के टीज़र वगैरह भी देख चुके हैं 14 के। तो अभी जो, अ, दो महीने बाद बिग बिलियन डेज सेल होगी और जो आईफोन 14 का इवेंट होने वाला है, तो ये बहुत संभव है कि iphone11 डिसकंटिन्यू होने वाला है। ये 99% चांसेस हैं। वो इसकी सबसे बड़ी वजह है वो है इसका फोर जी होना। फोर जी होने की वजह से ये 99% बिल्कुल डिसकंटिन्यू होगा इस बार। और जो लोग वाकई में काफ़ी टाइम से इसका वेट कर रहे हैं, इसको ख़रीदने का चाह कर रहे हैं, क्योंकि बहुत लोगों को पसंद है, पर्सनली मुझे भी बहुत पसंद है आईफोन 13 और 13 मैंने यूज़ किया, 13 प्रो यूज़ किया है, 12 यूज़ किया है, उसके बावजूद भी मुझे आईफोन ये वाकई में इतना पसंद है क्योंकि भैया इसकी इन हैंड फील देख लीजिए, इनका इसका कैमरा देख लीजिए, इस बजट में भी आज इतना शानदार इसका कैमरा मिल जाता है, शानदार परफॉर्मेंस मिल जाती है, इसका इन हैंड फील इतना बढ़िया मिल जाता है। और साइड की जो उसकी रेज, जो जो साइड का इसका जो फ्रेम है, एल्युमिनियम फ्रेम है, काफ़ी स्ट्रॉन्ग फ़िल्म है, स्क्रैच भी ईजिली नहीं आते हैं। और जो ये जो इस तरह का जो डिज़ाइन था ना, ये काफ़ी कंफर्टेबल भी था, तो जिसकी वजह से काफ़ी लोग उसको पसंद करते हैं। तो हो सकता है, और रही कैमरे की बात, तो कैमरा तो इसका वाकई में शानदार है। सिर्फ नाइट मोड, नाइट में इसका अगर थोड़ा सा परफॉर्मेंस इग्नोर कर दिया जाए, और दिन में बहुत ही शानदार कैमरा है, आज भी आईफोन 12 13 के कैमरे को आराम से बीट करता है। तो दोस्तों ये थी एक न्यूज़ कि जब जैसी आईफोन को 14 का लॉन्च होगा तो ये संभावना पूरी है कि ये इस बार डिसकंटिन्यू हो जाएगा, क्योंकि अगर आप पिछली बार देखें तो पिछली बार भी iPhone11, 12 और और थर्टीन से थर्टीन तो लॉन्च हुआ ही था। और आप देखें एक्सेस, एक्सेस मैक्स वगैरह कोई भी फ़ोन अवेलेबल नहीं था, सिर्फ एक्सआर अवेलेबल था। एक्सआर भी डिसकंटिन्यू इस बार हो चुका है एक्सआर। दोस्तों ये थी एक आज की छोटी सी न्यूज़ iphone11 के लिए। अगर आप वेट कर रहे हैं तो डेफिनेटली आपको 12 की तरफ या 13 की तरफ ही जाना पड़ेगा अगर आपको देखना है। और, और इसके साथ साथ हो सकता है 12 मिनी और 13 मिनी भी डिसकंटिन्यू हो जाएंगे, क्योंकि मिनी मॉडल्स पे इनका बहुत ज़्यादा फोकस नहीं है। तो ये फ़ोन बिल्कुल डिसकंटिन्यू होने की संभावना है। 11 तो 100% होगा ही होगा, 12 मिनी भी 100% होगा, 13 मिनी का भी हम कह नहीं सकते, पर 11 और 12 मिनी 100% ये डिसकंटिन्यू हो जाए। और 14 में वैसे भी हमें पता है जो मिनी मॉडल है उसको लॉन्च नहीं कर रहे हैं, उसकी जगह 14 मैक्स वगैरह आने वाला है। तो दोस्तों ये था एक छोटा सा वीडियो। मेरा वीडियो की अगर इन्फॉर्मेशन आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ आप बताइएगा, लाइक कर दीजिएगा और मेरे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिएगा, सपोर्ट कीजिएगा। और भी इस तरह के वीडियो आपको मिलते रहेंगे। मिलते हैं फिर एक किसी और एक वीडियो के साथ। आज के लिए इतना ही, बहुत बहुत धन्यवाद, थैंक यू सो मच.